तो engineers आज हम देखेंगे कि एक structural drawing को कैसे read किया जाता है आप देख रहे होंगे how to understand structural drawing अगर मैं बात करूं engineering world की तो उसकी एक ही language है वो है drawing तो जब भी एक structural engineer को किसी civil engineer से या site engineer से बात करनी हो तो उन्हें call करके नहीं समझाते है details वो उन्हें drawing देते है कि इस drawing के accordingly काम करना है मतलब कि एक civil engineer, structural engineer की जो language है वो होती है drawing तो इस drawing को read कैसे करना है, इसे समझना कैसे है क्योंकि अगर हम civil engineer है और हमें structural drawing समझनी है तो हमें ये language आनी चाहिए, कौन सी language, drawing के language तो आगे चलते हैं और देखते हैं कैसे समझेंगे हम लोग इस drawing को सब्सक्राइब कीजिए सिविल गूर जी चैनल को और बैल अइकन को दबाईए लेटेश्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो चलिए समझते हैं कि हम लोग drawing को सबसे पहले कैसे रीड करेंगे यहां पर आप लोग को general notes नजर आएंगे जो हमें सबसे पहले पढ़ने हैं किसी भी drawing को read करने से पहले क्योंकि यहां पर हमें बताया जाता है कि इस drawing के अंदर जो चीजे हैं उन्हें कैसे समझना है तो सबसे पहले जो हमें समझने वाली चीज होती है वो होती है हमारे general notes general notes कुछ इस तरीके से आप लोग को दिखाई देंगे मैंने इसे crop करके यहां लगाया है ताकि आप लोग अच्छे तरीके से देख पाए release for execution execution के लिए आगे बढ़ाई गई है note तो सबसे पहले all structural drawing must be read along with architectural drawings मतलब architectural drawings से साथ ही पढ़नी है हमें सारी drawings any discrepancy shall be brought to the notice to the notice engineer in charge before execution मतलब अगर किसी भी ही तरीके का notice है या आपको कुछ भी करना है तो सबसे पहले engineer in charge से बात करनी है आपको इस ड्राइंग से related दूसरा point है any ambiguity in this drawing to be referred to the structural department before execution of the work मतलब अगर किसी भी तरीके का confusion है या आपको ऐसा लग रहा है कि इसे किसी और भी तरीके से कर सकते है या किसी भी तरीके का आपके दिमाग में शक और शुबा है तो आपको सबसे पहले किस से बात करनी है structural department से execution से पहले उसी के साथ साथ all dimensions are in mm मतलब सारे dimensions जो है वो आपके mm में दिये गया है concrete का grade बताया गया है columns के लिए बीम के लिए RCC wall के लिए foundation के लिए M25 कॉलम के लिए M25 steel and concrete shall be checked in approved lab मतलब कि आप लोग जो भी concrete और steel है उसका पहले approval होना चाहिए lab में ठीक है उसका test होना चाहिए reference IS code मतलब कि यह जो drawing के जितने भी reference ले गया है यह drawing को बनाने के लिए जितने भी reference का use किया गया है वो इन सारे IS code से रेफर्ड है आगे चल के देखते हैं हम लोग note थोड़ा और भी बड़ा है notes में do not scale the drawing referred figures dimension मतलब किसी भी तरह का scale नहीं करना है जो dimensions है उसके accordingly काम करना है हमें any discrepancy or omission or changes shall be brought to the notice period of the execution मतलब अगर किसी भी तरीके का आपको change करवाना है या किसी भी तरह का आपको शक है कि ऐसा नहीं ऐसा होना चीए तो उस notice rate के पहले ही आप लोगों को सारे changes करवाने होंगे notice rate बताऊंगा मैं आगे चल के कि कितने दिन का होता है किसरा point परते concrete gate used M25 unless otherwise mentioned मतलब अगर जितना भी आप लोग को RCC का का काम करवाना है concrete का का करवाना है वो M25 का होगा अगर कोई और grade का होगा तो वो drawing में अलग से mention किया जाएगा अगर mention नहीं है मतलब M25 का है the reinforcement shall be TMT bars of FE 500 conforming to IS 1786 एकदम clearly बताया गया है कि आप लोग को grade of steel कौन सा use करना है और कौन से IS code से उसे refer किया गया है IS code याद रखिएगा 1786 लैपिंग के बारे में बताया गया है सबसे पहले लैपिंग और encourage length लैपिंग और encourage length आप लोग को अगर नहीं बता होगी तो मैं आप लोगों के लिए आई बटन में एक वीडियो रेफर कर रहा हो वहां से आप लोग यह सारी चीज़े समझ सकते और देख सकते हो फॉर बीम एंड स्लैब बीम और स्लैब के लिए 50 डाय ओफ बार देना है मतलब अगर आप लोग बीम या स्लैब में लैपिंग दे रहे हो या एंकरेज लेंग दे रहे हो तो वह 50 डी लेना है 50 इन्टु डी डी मतलब डाय ओफ बार जोकि एमम में रहेगा कॉलम में अगर दे रहे हैं हम लोग लैप लेंथ तो वह होती है 50 डी मतलब के 15 to die of bar ठीक है जो भी column में reinforcement यूज करेगा उसी का diear हैगा clear cover to reinforcement minimum clear cover to any reinforcement as as follows मतलब कि ये जो cover है cover के related भी आप लोगों को में description में link दे देता हूँ cover की detail भी समझ लीजे आप लोग की cover क्या होते है और अभी समझते हम लोग slab में 25 mm का cover देना है बीम्स में 40 mm का cover देना है columns में 40 mm का cover देना है और मैं आप लोगों को बता दू footing में 50 mm का cover दिया जाता है और अगर ये note में रेफर नहीं है तो आप लोग रेफर कर सकते हो इन आयस कोड में से की कौन सा footing का cover लेना चाहिए जो कि 50 mm do not cast any RCC work unless it is checked and conform by engineer किसी भी तरह का RCC work हम लोग करवाना ही नहीं है जब तक कि किसी भी इंजीनियर से conform नहीं और ये point actual में हमारे लिए नहीं जो supervisor होते है उनके लिए लिखा होता है design of centering, shuttering and concrete mix is contractor responsibility design of, देखिए आप लोग थोड़ा धान देंगे design of centering, shuttering, concrete mix ये contractor की responsibility है लेकिन चेक भी हमें करना पड़ता है ऐसा नहीं है कि अगर वो गलत है आप उसको check नहीं करोगे सुधार होगे ये आपका भी काम है कि आपको monitor करना है उसे contractor shall be checked all dimension and levels before execution of works ये सारा चेक करना है कि कैसे हम लोग ये पूरा dimension और levels कैसे रहेंगे और उसके बाद ही execution होगा 10th point है the drawing should be read in the conjunction with all relevant architectural structural and services drawings any discrepancy shall be brought to the attention to the consultant seven working days period of procurement execution work मतलब ये कह रहा है एकदम साफ बात कि जो भी changes करवाने है किसी भी तरह की discrepancy होने वाली है या हुई है आपको समझ में नहीं आरी है drawing तो साथ दिन के पहले आपको change करवाना है या reporting करनी है seven working days के पहले ठीक है उसके बाद नहीं करवा सकते क्योंकि साथ दिन तक अगर हमने कोई drawing है और उसे revert नहीं किया या उसे check नहीं करवाया या उसे फिर से redesign नहीं करवाया मतलब हम ये मानते है कि ये GFC drawing है GFC का मतलब होता है good for construction drawing और हम इससे ही जो है construction आगे करवाने वाले तो साथ दिन रहते हैं हमारे पास drawing मिलने के बाद contractor to revert back within seven working days same point लिखा हुआ है on receipt of this drawing and coordination of buildability issues if otherwise it is will be delayed that they have understood and accepted the drawings and design of own responsibility of the work carried out to accordingly मतलब मैंने जो आप लोग बता कर साथ दिन तक नहीं revert करते हो मतलब आप ये मानते हो कि ये जो drawing है ये buildability है इसमें इससे हम लोग बना सकते है build कर सकते है और ये GFC drawing बन जाती है मतलब good for construction last point है assume SBC of soil is 300 kN per meter square मतलब की soil bearing capacity आप लोगों को दी जा रही है 300 kN per meter square की आगे चलते हैं अब सीधा drawing की तरफ और समझते है drawing को सबसे पहले मैंने आप लोगों के लिए footing का plant drawing लेके आया है जिसमें आप लोग आसानी से देख सकते हो प्लान ड्रोइंग मतलब हमेशा समझेगा कि हम लोग टॉप विव से देख रहे हैं किसी भी ड्रोइंग को तो टॉप विव से जब हम लोग देख रहे हैं तो हमें क्या समझ में आते हैं अब अगली ड्रोइंग देखते हैं जो कि यह हमारी footing की section drawing पहले हम लोग उने क्या देखा प्लान ड्रोइंग अब हम देख रहे हैं section drawing section drawing में आप लोग को सारे reinforcement की डीटेल बताई जा रहे होगी जो सबसे पहले हम लोग समझेंगे वो है यह जो आप लोग को नजर आ रहे कुछ boulders की तरह यह जो होता है इसे ही soling कहा जाता है कि एक hard starter दिया जाता है हमारी footing के नीचे में सबसे ताकि एक hard starter हम लोग बना सके जिसमें hard murum लिखा गया है जिसको soling कहा जाता है technical word is का उसी के बाद हम लोग दे रहे है PCC जो की है 100 mm ठिक और इसका ratio इसमें दिया हुआ है 1-3-6 का जिसमें हम लोग PCC प्रवाइड कर रहे हैं इसके बाद हमारी footing शुरू हो रही है footing में देखते से ही समझ में आ रहे हैं हम लोगों को कि double mesh है double mesh footing है हम लोगों की उसी के साथ साथ यहां पर आप लोगों को column नजर आ रहा होगा अब सबसे वहले footing के bar bending schedule मतब structure के तरफ जाके देखते हैं कि यहां पर bars आप लोगों को नजर आ रही होगी कुछ इस तरीके से जौप को नजर आ रही है यह आप लोगों की main bar है और यह distribution बार नजर आ रही है अब आप लोग सोच रहे हैं कि सर इसकी details का है डाय ओफ बार क्या है इसका हमें पता नहीं है तो यहां पर आप लोगों को नजर आ रहा होगा bottom both ways 10 at the rate 100c मतलब इसका क्या है मैं आप लोगों को बताता हूं कि 10 mm का डाया है कि इसका bottom both ways का bottom का 10 mm का डाया है और 100 mm की spacing मतलब 100 mm की spacing है दोनों में main बार distribution बार दोनों में ठीक है उसी के बाद से top both ways नजर आ रहा होगा आप लोगों को same है बिल्कूल exact है 10 mm का डाया और 100 mm की spacing और इसके बाद आप लोग देखरों कि इसका reinforcement भी दिया गया है इसमें दिया गया है 12 number of bars है और उनका डाया है 12 mm का ही आगे चलत जांत होगा भी किस अब यह जो बैंड है कि जो आप लोग नजर आ रहा है हमारा यह D अगर दियकर को कितना है Оп u 450 मतलब भी इस बड़ा डी है लिए 450 मतलब यह चोटा डी। मतलब यह जो बैंड जितने उपर तक आने वाली यह कितना हो जाएका दिजा eine का 225 मतलब यह जो बेंड की हाइट रहेगी यह 225 की रहेगी उसी के साथ साथ आप लोग यहां भी देख सकते हो टॉप बार बोट वेस्ट टाइप लिखा हुआ है मतलब टॉप बार का बोट वेस्ट का टाइप समझेगा यह डिस्ट्रिबूशन बार भी और में बार भी दे देख रहे हो कि यहां पर ये कॉलम आप लोग नजर आ रहा है सेक्शन में तो आप लोग यहां देखिए कि नंबर आफ बार मैंने आ अप लोग को बताया था बारह बार से एक दो तीन चार पांट छे साथ आट नो दर्स ग्यारा बारह तो यह बारह बारह सें और आब इसम समझे स्टीरप्स देखिएगा एक हमारी लिंक्स जिसे हम लोग कहते हैं लिंक्स का डाया है आट एमेम का और इसकी स्पेसिंग है 150 mm की मतलब यह जो links है links की spacing होती है ना लिंक्स की spacing कितनी है 150 mm की ठीक है अब यहां से आप लोग stir ups निका सकते अब stir ups भी देखेंगे आप लोग तो कुछ इस तरीके से stir ups दिखाई दे रही है और इसे dismantle करके यहां दिखाया जा रहा है जो कि एक डो तीन मतलब यह कितनी leg stir up हो गई और इसमें एक पिन नजर आ रही है आप लोग को तो बहुत बार बहुत सारी ट्रोइंग में से 7 लेग stir ups भी का जाता है लेकिन हम लोग कह सकते हैं 6 लेग हमारा जो stir ups है और उसमें एक link प्रोवाइड की गई है जो आल ओवर यहां पर इन दोनों बार को जोड रही है उसी के साथ साथ 450 और 230 यह हम लोग ने देखा A और B और इस तरीके से आप किसी भी structural drawing को read कर सकते हो बहुत आसान तरीके से आप लोग को general notes देना है उसी के बाद आप लोग को यह table देना है और यहां पर इस तरीके से जो dimension रहेंगे इसे समझना है एक और चीज बच गई है वो समझते हैं लोग यह column जिस पर stand है यह जो leg है इसमें बताया जा रहा है कि यह जो leg है यहां से 300 mm है ठीके इधर से भी 300 इधर से भी 300 ठीके तो जितने भी इसके legs बनेंगे वो बनेंगे 300 mm के तो यह सारी चीज़े clear की गई है इस structural drawing में होप करता हूँ कि आप लोग को समझ में आया होगा और भी ऐसे technical और informative वीडियो मैं आप लोग लिए लाता रहूँगा तब तक के लिए thank you and goodbye